नमस्कार, मैं Roshan और आप देख रहे हैं जेड न्यूज़ डिजिटल मीडिया। और बनारस से यात्रा करते करते आज Ayodhya पहुंचा हूं और आमरण अनशन जो अंकित सिंह बैठे हैं, कारण क्या है वो बात करूंगा। उससे पहले आपने महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ और यूपी कॉलेज और हर जगह के छात्र संघ चुनाव देखे हैं, एससी कॉलेज बलिया का देखा मेरे साथ कि किस तरह से छात्र अपनी मांगों को लेकर लगातार प्रशासन से बात करते हैं और सहानुभूति या कहूँ या आश्वासन देकर उसको बस टाल दिया जाता है। वैसे ही एक बड़े शब्दों में आमरण अनशन लिखा हुआ है, दिनांक ग्यारह सितंबर 2019, मतलब वो मतलब ग्यारह सितंबर को बोला गया था कि हो जाएगा कार्य, उसके बाद नहीं हुआ तो कल से फिर से अंकित सिंह आमरण अनशन में बैठे हुए हैं। तो आइए बात करते हैं क्या कारण है, क्या प्रशासनिक व्यवस्थाएं जो सही नहीं है जिसको लेकर लगातार वो अनशन कर रहे हैं। जानकार बता रहे थे कैमरे के पीछे भी कि पिछले एक बार पहले भी एक बार ऐसा कर चुके हैं ये, है ना। तो जानते हैं क्या कारण है और लगातार आश्वासनों के शिकार क्यों बन रहे हैं और लगातार छात्रों को इन चीज़ों का दिक्कत जो यहाँ पे लिस्ट बनी हुई है उनका दिक्कत क्यों हो रहा है बार बार। तो अंकित, मैं आपसे बात करूँगा, क्या कारण रहा है कि आपको इस पर धरने पे बैठना पड़ा पहले?
मैं आज के दो वर्षों से महाविद्यालय प्रांगण में लगा हूँ। पहले तो मैं अध्यक्ष प्रत्याशी घोषणा किया था, लेकिन मुझे जब मैं यहाँ की व्यवस्था देखा तो मुझे लगा कि नहीं, पहले अध्यक्ष प्रत्याशी नहीं, पहले महाविद्यालय की मूलभूत समस्या पर कार्य किया जाए, क्योंकि पदाधिकारी होना इतना आवश्यक नहीं है जितना आवश्यक हमारे साकेत महाविद्यालय के तेरह हजार छात्र छात्राओं की समस्या का समाधान करने के संबंध में होना चाहिए। आप जानते हैं ये कर्म भूमि भारत है, भारत की Ayodhya नगरी है, जहां भगवान श्री राम ने तमाम प्रकार से अपना योगदान दिया और त्याग किया। उसी समस्या को लेकर हमने सोचा कि कुछ ऐसा किया जाए जो हमारा समाज, हमारे युवा वर्ग, तेरह हजार छात्र छात्रा इसका लाभ लें। इसीलिए मैं माननीय मुख्यमंत्री को जी को इक्कीस बार मान लेटर देकर प्रूफ सहित हमारे पास रखा हुआ है, जिस पे कोई कार्रवाई नहीं हुई। कुलपति
मेन मुद्दा क्या रहा है कि जो आप बैठे हैं, उससे पहले भी एक बार बैठे थे हम ना, जो बता रहे थे छात्र हमें, तो पहले बैठे थे तो उस समय किस बातों का आश्वासन देकर आपको धरन मतलब आपका तोड़ा गया था अनशन?
हमारे कॉलेज प्रशासन एवं Ayodhya राम जन्मभूमि के सीओ साहब के मौजूदगी में हमारी ग्यारह क्रमांक पे मैटर पे कार्य चल रहा था। उन्होंने ग्यारह के बजाय छः मैटर पे एक हफ्ते में मुझको जानकारी दी कि कार्य आपका हो जाएगा। हमने कहा चलिए आपको, उन्होंने कहा एक हफ्ते का टाइम देते हैं आपको, तो हमने कहा ठीक है। हमने उनको एक महीना तीन दिन दिया।
एक हफ्ते टाइम देने के बाद मैंने एक महीना तीन दिन उनको दिया, तत्पश्चात उन्होंने आज तक कार्रवाई नहीं की और हमसे बात भी नहीं की। जिला प्रशासन एवं कोई भी प्रशासन नहीं आया और मेरा लगातार इस पे कार्रवाई चलता रहेगा। मेरा टारगेट ये है कि जब तक ये कार्य नहीं होगा मैं उठूंगा नहीं। मेरा जान चली जाएगी लेकिन मैं उठूंगा नहीं।
एक बात बताइए कि जैसे आप बता रहे हैं कि आपने मुख्यमंत्री को भी पत्र भेजे, उसका कोई कार्रवाई नहीं हुई है ना, पर एक चीज़ में मैं यात्रा करते आ रहा हूँ और चुनाव कवर करते हुए भी आया हूँ, है ना, इस बीच में छात्रों के लिए मेन मुद्दा क्या रहता है? सबसे पहले जब पुस्त-, पुस्तकालय जो पुराने किताबें हैं उसको नई किताबें बदलें, आईडी कार्ड का मुद्दा जो हमें अच्छा लग रहा है कि सामने हुआ कि होना चाहिए आईडी कार्ड, कोई भी हम प्रवेश कर रहे हैं कोई देखने वाला नहीं है। इसमें जो विद्यालय का प्रशासन है, मेन प्रशासन यही बात आपकी आगे भी रखेगा बजट के लिए, मेन प्रशासन ध्यान देता है कि नहीं देता?
नहीं, मैनेजमेंट और कॉलेज प्रशासन और जिला प्रशासन मेरे सहमत से नहीं है पूर्णतया। जिला अधिकारी
वो देता तो क्यों काम हुई होता।
इसको रोको एक मिनट। कॉलेज प्रशासन मेरा एक भी परसेंट सपोर्ट नहीं करता है, जिसको लेकर मैंने कम से कम चालीस पचास बार इनको ज्ञापन दिया ढाई वर्षों में, कोई भी इन्होंने कार्य नहीं किया और ना ही ये करने के सक्षम हैं। हम चाहते हैं कि ये यहाँ के प्राचार्य जो हैं उनको हटाकर आयोग से प्राचार्य आए यहाँ पे, तभी ये महाविद्यालय का उद्धार होगा।
आ, एक चीज़ जो देख रहा हूँ, कम से कम अगर हम बात करें इस अराउंड में तो चालीस से पचास लोग हैं हमारे साथ और आप तेरह हज़ार छात्रों की आवाज़ उठा रहे हैं और अनशन पे बैठे हुए हैं और पहले भी बैठ चुके हैं, तो आप सिर्फ पाँच लोग जो बैठे हैं यहाँ पे, छः लोग, क्यों आप ही लोग हैं और छात्र क्यों नहीं साथ दे रहे हैं?
नहीं, साथ दे रहे हैं। कल हमारे साथ लगभग सौ से ज़्यादा जनसंख्या में थे, लेकिन क्या करें, आप तो जानते हैं, कुछ लोगों को काम भी रहता। अभी कुछ लोग फ्रेश होने गए, नहाने गए हैं। हमारे पास जनसंख्या है और आगे भी होगा, क्योंकि ये सत्य की लड़ाई है। इसमें हमारे तमाम छात्र नेता लोग भी हमारा सहयोग करते हैं, लेकिन क्या है कि अभी चुनाव का माहौल भी चल रहा है तो वो अपना प्रचार भी थोड़ा बहुत करते हैं। जो सत्यता है उसको मैं बयां करूंगा। कल उनका समर्थन मुझे मिला था और आगे मिलेगा। मैं यही उम्मीद करता हूं कि मिले, क्योंकि ये छात्र हित का मैटर है। अगर मेरे साथ नहीं आते हैं तो वो खुद जाने, उनका काम जाने।
आ, कल से आप अनशन में बैठे हैं तो विद्यालय प्रशासन पे भी आवाज़ पहुंची होगी कि आप बैठे हैं वहाँ पे अनशन में, है ना, तो क्या विद्यालय प्रशासन, जैसे आप छात्र आए यहाँ पे, छात्र अध्यक्ष जो उम्मीदवार हैं जो रह चुके हैं वो सब आए आपसे मिलने के लिए, पर क्या प्रशासन का कोई व्यक्ति आया, अधिकारी?
नहीं, कोई नहीं आया और ना ही वो आना चाहते हैं। हाँ, उनको हमने पांच बार जिला अधिकारी जी को लेटर दिया, प्राचार्य जी को भी दिया कि मैं धरने पे इस तारीख से बैठ रहा हूँ।
उन तक तो बात पहुंचाई होगी आपने अभी।
प्रधानमंत्री जी को भी अवगत कराया हूँ इस मैटर पे डाक द्वारा। हमने सारी समस्या जो है, जो मुझे करना चाहिए एक छात्र के होने के नाते, वो मैं कर रहा हूँ।
एक ग्यारह सितंबर का मामला क्या है, जो आप ग्यारह सितंबर लिखा हुआ है आपने यहाँ पे, तो ग्यारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस ये और आज की तारीख आप बता पंद्रह अक्टूबर की बात है, है ना? तो ये बीच का फासला क्या रहा है?
बीच का फासला इसलिए हो गया कि हमारा उस डेट में चुनाव मतलब आमरण अनशन शुरू हुआ था, तो कॉलेज प्रशासन ने हमको आश्वासन दिया कि एक हफ्ते बाद आप आ, मुझे मौका दीजिए, मैं सारा कार्य कर देता हूँ। फिर मैं दोबारा जब गया तो उन्होंने कहा थोड़ा समय और चाहिए, तो हमने एक महीना तीन दिन उनको दे दिया। तत्पश्चात मैंने उसी बैनर पे इसलिए कार्य शुरू किया है कि वो हमको ये ना कह पाएँ कि आपने यही काम पहले भी किया है, वो हमको निष्कासित कर देते उस मैटर से, इसीलिए मैंने वही बैनर का प्रयोग किया। जी।
अच्छा, तो आप उसी बैनर का इस्तेमाल करके वही मुद्दे लेके दोबारा प्रशासन के सामने आए हैं। तो एक चीज़ और मैं पूछूंगा आपसे, ज़्यादा समय नहीं लूँगा आपका, कि आईडी कार्ड, हॉस्टल, तेरह हज़ार बच्चों पे कोई हॉस्टल अभी तक बना नहीं।
जी है, लेकिन वो सभी लोगों के लिए नहीं है। जो कि सरदार भगत सिंह छात्रावास है वो अभी पीएससी कई वर्षों से छका के रखी है अपने पास, उसको हम लोगों को नहीं दिया जा रहा है। उसके लिए काफ़ी ज्ञापन, जब से ज्ञापन मतलब कई बार ज्ञापन दिया गया, जिला प्रशासन, मुख्यमंत्री जी को, प्रधानमंत्री जी को अवगत कराया गया, लेकिन उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं।
क्या आप इक्कीसवां मुख्यमंत्री जी को पत्र लिखते हैं? एक सवाल हो रहा था, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में था मैं, और वहाँ के जो छात्रों का सबसे बड़ा मुद्दा रहा है, जो आपका मुद्दा दोनों का एकजुट रहा है, मतलब एक समान रहा है, वो मुद्दा रहा है पुस्तक पुस्तक को लेके कि बच्चे जो आते हैं वो नए पुस्तक नहीं उनके पास उपलब्ध है, जिससे पुरानी पुस्तकों से वो शिकार बन रहे हैं, जो आगे की जानकारियाँ नहीं ले पा रहे। क्या ये जो पुस्तकालय मंत्री होते हैं यहाँ के चुनाव में पुस्तकालय मंत्री भी होते होंगे, यहाँ नहीं होते, तो जो अध्यक्ष पद के उम्मीदवार हैं या फिर जो अध्यक्ष रह भी हैं, क्या ये मुद्दा उन लोग के लिए नहीं रहता?
वो लोग को जाता है पर वो क्या करें, एक बार बन जाते हैं तो वो भी निकलते हैं यहाँ आगे बढ़ने के लिए। सुनिए, जो सत्यता है वो मैं कहूँगा, वो भी आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं कि हम लोग यहाँ से अब मेरी राजनीति हो गई ख़त्म, अध्यक्ष बन गए, यहाँ छोड़कर आगे बढ़ने लगते हैं। ये जी जी बिल्कुल, यही हमारी बात है जो सत्यता बयां कर रही है।
अभी यहाँ पे जो सबसे वरिष्ठ अधिकारी होंगे इस प्रांगण के, प्रांगण के वरिष्ठ अधिकारी के लोगों के हवाले आपने खबर पहुंचाई अभी तक कि भाई आप लोग यही दोगे तो इस बार हम आश्वासन भी नहीं तोड़ेंगे।
जी।
हम्म।
चीफ प्रोडक्टर साहब को मैंने अवगत कराया, उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती उठने का वो दिया कि आप उठ जाइए। हमने कहा नहीं उठेंगे अब, हमने यही कहा और यही हमारी लगातार जारी यही रहेगा कि मैं उठूंगा नहीं किसी कीमत पे।
अंकित, एक सवाल पूछूंगा, निजी सवाल है। आप बैठे हुए हैं, सबसे ज़्यादा कष्ट किसी को होता है तो वो माँ होती है कि मेरा बेटा अनशन में बैठा हुआ है, और सबसे ज़्यादा कष्ट उस माँ को होता है। तो कब परिवार का रुझान क्या रहा है इस चीज़ में कि परिवार क्या बोल रहा है आपको इस अनशन में? क्योंकि घर पे ही बात करते होंगे, घर वालों को भी पता होगा, आप अपने फ़ोन से पोस्ट भी कर रहे होंगे, है ना? तो उसमें घर वाले क्या कहते हैं अभी?
मेरे पिताजी और माताजी का पूर्ण समर्थन रहा कि आप बहुत ही अच्छा और सराहनीय कार्य कर रहे हैं, जो कि वो छात्र हित के लिए है। आप बताइए कि गरीब परिवार का जो छात्र आता है यहाँ फीस देकर जाता है, उन समस्या को अगर मैं उठा रहा हूँ तो हमारे मम्मी पापा का नाम Roshan होगा कि मैं बहुत ही गौरवान्वित और बहुत ही अच्छा कार्य कर रहा हूँ।
सही है गलत है? जो भी अपना फर्ज है वो मैं अदा कर रहा हूँ और अदा करता रहूँगा, ये मेरा वचन है और सत्य भाव से, निष्ठा भाव से कर रहा हूँ। ना तो मुझे कोई प्रत्याशी बनना है आज और ना कल, लेकिन मैं इस महाविद्यालय की समस्या के लिए प्राणांत तक रहूँगा। मेरी जान चली जाएगी लेकिन मैं इस समस्या का समाधान कराने के बाद ही यहाँ से जाऊँगा।
आखिरी सवाल अंकित आपसे पूछूंगा, समय नहीं लूँगा ज़्यादा आपका, कि छात्रों की जो चुनाव है, मैं आया था, बाहर खड़ी थी हमारी गाड़ी खड़ी थी, तो हम बैनर पढ़ रहे थे कि अलग अलग एबीपी है, अलग अलग पार्टियों के लोग समर्थन में चुनाव लड़ रहे हैं, उन सब की विचारधाराओं के साथ एकजुट होकर तेरह हज़ार बच्चों का मुद्दा उठाना, जो आने वाले बच्चे होंगे अगली साल उनका मुद्दा उठाना, और जो बच्चे कष्ट कर रहे हैं उनका भी मुद्दा उठाना, बहुत बड़ा संघर्ष आप कर रहे हैं। इस बीच में सभी पार्टियों के बच्चों का एकजुटता रहता है इसमें?
नहीं, सभी पार्टियों को नहीं रहता, जो ये भी उचित है, जो सत्य है वो बता रहा हूँ। कुछ लोग हैं छात्र नेता लोग जो मेरा समर्थन करते हैं, वो कई लोग हैं और सभी पार्टियों का हमें समर्थन नहीं मिल पा रहा है अभी, लेकिन आगे हो सकता है कि वो दें। अब ऐसा मुझे महसूस हो रहा है क्योंकि एक दिन में दो दिन में कोई ज़्यादातर आता नहीं, लेकिन जब मामला गंभीर होता है तो आप सभी लोग आते हैं। हाँ, यही हमारी बात।
चलिए धन्यवाद अंकित। जब हम आजमगढ़ से निकले थे और Ayodhya कल पहुंचा था मैं, तो ये बात पता मुझे चली थी। इसके बाद हमने सोचा कि साकेत पहुंचे और अंकित की बात सुने कि क्या बात रही कि दो बार अनशन पर बैठना पड़ा, पहले आश्वासन के शिकार बने, उसके बाद दोबारा 11 सितंबर वही तारीख को लेकर दोबारा अनशन पर बैठ गए। मुद्दे अच्छे थे जो काशी विद्यापीठ में मुद्दे उठे थे, पुस्तक को लेके, आईडी कार्ड को लेके, हॉस्टल को लेके, वो वाकई मुद्दे यहाँ भी हैं। मतलब पूर्वी यूपी की बात करूँ तो दो गढ़ Ayodhya और बनारस दोनों एक देवभूमि के नाम से जानी जाती हैं और दोनों देवभूमि में जो विद्यालय हैं और महाविद्यालय और यूनिवर्सिटी की बात करूं, सब में बड़े प्रबल मुद्दे रहे हैं पुस्तक को लेके, जो बच्चों बच्चे शिकार बन रहे हैं, नई किताब नहीं मिल पाती है और कब तक बच्चे नई किताबों के लिए तरसेंगे, ये मुद्दा एक रहा है। तो इसके साथ ये एपिसोड था जो मैंने अंकित से बात की और अंकित आपने हमें समय दिया, धन्यवाद आपका। और ये अनशन में बैठे हैं, हम आशा भी करते हैं कि प्रशासन इनकी बात सुने और जितने तेरह हज़ार छात्र हैं यहाँ के, सबकी बातों को अमल की जाए, जिनसे इनकी व्यवस्थाएं सही हों, इनकी कठिनाइयाँ कम हों, कंटीन आए, हॉस्टल आए, ये हमारा मुद्दा रहा है। आगे भी इससे जुड़ी अपडेट आपके सामने मैं लाता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।